नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका रोगन सर में एक और इंपोर्टेट वीडियो के साथ आज की इस वीडियो में हम जानेंगे छुई मुई के क्या होते हैं फायदे 99% लोग नहीं जानते हैं कि छुई मुई के भी ऐसे फायदे हो सकते हैं जिसे जानकर लोगों के कान पुली रह जाएं जिहां छुई मुई के ऐसे फायदे होते हैं कि जिसे जानना आपके लिए बहुत जरूरी है ताकि आप इसका लाब उठा सके छुई मुई का पौधा एक प्रकार की बारह मासी जाड़ी है जो की उचाई में बहुत ही कम बढ़ती है इस जाड़ी में इसकी जड़े पतली और बेलनाकार होती है इस पौधे की मोटाई लगभग 2 cm तक हो सकती है इसके पत्ते छोटे-छोटे होते हैं जो साखाओं के दोनों और होते हैं यह पौधा आवसदी गुरों से भरपूर होता है इस पौधे को लाजवनती नाम से भी जाना जाता है क् इस पौधे को च्छूने से ही वह सरमा जाती है यानि कहने का मतलब यह है कि सिर्फ इंसान के च्छूने से ही नहीं किसी भी चीज की इस फर्स से लजवन्ती का पौधा सिकुड़ जाता है इस चुई मुई के पौधे के पौश्टिक गुड़ों के अधार पर लाजवन्ती को आयरुवेद में आउशदी के रूप में इस्तिमाल किया जाता है तो चलिए अब जानते हैं इसके क्या है आउशदी के गुड़ और इसे कोई भी व्यक्त किस प्रकार से फायदा ले सकता है डाइबडीज को ठीक करे जी हाँ दोस्तों आपको सुनकर हैरानी होगी इलाजवन्ती के पौदे से डाइबडीज को काफी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है ये शरीर में रक्त सरकरा के उच अश्तर को नियंदित कर सकता है यदि आप उच अश्तर सरकरा से गरसित हैं तो आपको इसे समद्धित अन्य समस्याएं भी हो सकती है इन सभी का उच्चार करने के लिए आप इस पौदे का रस का सेवन कर सकते हैं ये रक्त सरकरा के अश्तर को कम करने में मदद करता है इसके लिए आप 10 दिनों तक एक पौदे से निकाले गए रस को 30 मिली लीटर मात्रा का सेवन करें ये आपके लिए फायदे मंद होगा जी हाँ दोस्तों मदमेह में आप इसका सेवन करें और इसका लाब उठाएं गाओ को भरने में जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना परामपरागत रूप से इस पौदे की पतियों का उपयों घाओ उपचार के लिए किया जाता है आप इस पौधे के रस का उपयों कर घाओं के संक्रमन को फैलने से रुख सकते हैं और इसका उपचार भी कर सकते हैं अध्यनों से पता चलता है कि इस पौधे में घाव को ठीक करने वाले ऐसे गुड़ होते हैं जो अन्य पौधे में नहीं देखे जाते इस पौधे की पत्तियों को पीस कर रस निकाले और घाव पर लगाएं इसके उपचार गुड़ घाव को जल्दी ठीक करने में मदद करते हैं साथ ही दर्द को सांध करने में भी सहायक होते हैं ये आपके घावों को ठीक करने का प्रभावी और प्राकृतिक तरीका है तनाव और टेंसन को करे दूर जी हाँ दोस्तों छोई मुई पौधा में ऐसे भी गुड़ होते हैं जिनके कारण इसका उपयोग अजुर्वेद चिकित्सा में किया जाता है ये परामपरागत रूप से तनाव को कम करने वाली औशदी के रूप में उपयोग की जाती है इसमें मौजूद पोसक तत्व और उपचार गुड़ मस्तिस का स्वास्त को बढ़ावा देने के लिए जाने जाते हैं ये मानसिक स्वास्त को बढ़ावा देने और तनाव और साद जैसी मानसिक समस्याओं से निपटने में भी मदद कर सकती हैं गठिया की अरुवेदिक दवा है छूई मूई जी हाँ दोस्तों जो लोग गठिया रोग से पीडित हैं उनके लिए छूई मूई एक प्रभावी दवा का काम करती है इस पौधे में एंटी एंफिलामेंटरिक गुड होते हैं जो जोडों में सूजन का इलाज कर सकते हैं इस तरह कि इस पौधे का उपयोग गठिया के दर्द से छुटकारा पाय जा सकता है गठिया का उप्चार करने के लिए आप इस पौधे की पतियों का पेश्ट बनाएं और प्रभावीत हिस्से में लगाएं इस पेश्ट को रात भर लगा रहने दें प्रति दिन नियमित रूप से इस पेश्ट का इस्तिमाल करने से आपको बहुत ही जल्द आरा मिलेगा लाजवन्ती से करें बवासीर का इलाज जिहां दोस्तों पायल्स आज के समय में एक कमभीर समस्या बन चुकी है जो बहुत ही बिड़ा दायक और सरमनाक होती है ये सरीर में अत्यादिक कमजोरी भी ला सकती है क्योंकि इससे अधिक मात्रा में रग्त स्राव हो सकता है लेकिन इस समस्या का उच्चार लाजवन्ती के पोदे से किया जा सकता है बवासीर रोगी को इसकी पत्तियां पीस कर प्रती दिन दूद के साथ सेवन करना चाहिए आप विकलके के रूप में आप इस पोदे की जड़ का भी सेवन कर सकते हैं इसके लिए आप इनकी जड़ों को सुखा कर पाउडर बना लें आप एक चमच पाउडर को चार चमच दही के साथ मिलाकर सुबह के समय सेवन करें जब तक कि आपको इससे राहत ने मिलें यह बवासीर का इलाज करने का प्राकरति को पाया है अगर आपको इस वीडियो से जड़ा से भी जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक कर से जरू करें और अगर आपको कोई सुजाव या सवाल हो तो कमेंट में तुरन पूछें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइक हो